हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए ABP LIVE APP प्रवेश वर्मा ने राहूल गांधी पर निशाना साधा है और उन्होंने राहूल गांधी पर निशाना साथते हुए काहा है कि राहूल गांधी वारस है ये बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं इस वक्त राहूल गांधी को क्वारंटीन सेंटर बेजा जाना चाहिए ये कहा है प्रवेश्वर्मा ने सुनिया गांधी और प्रेंका गांधी पर भी निशाना साधा है और प्रवेश्वर्मा ने निशाना साधा है राहूल गांधी पर राहूल गांदी को वार्यस बताया, साती उन्होंने प्रेंका गांदी और सुनिया गांधी पर भी निशाना साधा है, इस वक्त की बड़ी खबर दे रहे हम आपको उन्होंने ये भी कहा है कि राहूल गांदी को कौरिंटीन सेंटर भेजा जाना चाहिए। बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं इस वक्त राहूल गांधी पर प्रवेश वर्मा ने निशाना साधा है और उन्होंने कहा है कि राहूल गांधी वार्यस है और राहूल गांधी को क्वारंटीन सेंटर भेजा जाना चाहिए साथी साथ सुनिया गांधी और प्रेंका तो उस बयान के जवाब में प्रवेश वर्मा ने सुनिया गांधी रहुल गांधी और पेंका वर्ड़ा के लिए वाइरस रतेशक के इस्तेमाल किया है और शाफ पर कहा है कि इन तीनों ही लोगों को कुरिंटाइन सेंटर भेज देना चाहिए क्योंकि यह लोग प्रोना वार इस सामने होते उतके बावजूं प्र वाक्स्षी पाटें सी इस दरीके बैयान ने रही है क्यो chilli मुझे अनकीत बात बताएंए बयान बाजी तो ठीक हो रही है रही है लेकिन नेता किस तरह से जाकर बयान दे रहे हैं, ये भी बहुत सवाल खड़े कर देता है, कि आखर इतना तेल बिला क्यों जा रहे हैं, दूसरे के बयान बाज़े से, कि कोई भी शब्द इस्तमाल करने लग रहे हैं, और राजरिती आखर क्यों इस पर? लेकिन उसके बाज़ूर बयान बाज़ी हो रही है, और अब तो इस तरीके के शब्दों का इस्तमाल भी शुरू हो गया है, जी अंकित बहुत शुक्रिया आपका, अंकित पूरी जानकारी दे रहे थे, और दीकित से कुछ मिनट पहले अंकित प्रवेश्वर्मा से बातचीत की थी, क्या कुछ वो बाज़ी थी, एक बार वो सुनवा देते हैं आपको, रहूल कांधी ने बाई सारिक को जो सरदली बैठा कोई थी, उसका एक वीडियो रिलिस करते हुए है, ये बताया है कि ये लॉक्डाउन पूरी तरहां से असफल साबित हुआ है, और अब उसको के सवाल ये हो रहे हैं कि ऐसे तो देश में मामले लगातार बढ़ते जाएंगे, हमासर मौजूद है प्रवेश वर्मा, बीजेपी सांसर, प्रवेशी, मोजी सरकार लगातार ये कह रहे हैं कि लॉक्डाउन का फायदा हुआ है, आईसी एमर की तरफ से कहा जा रहा है कि हा हुआ है, मगर बहुत ही दुखी बात है कि हमारे देश में एक ऐसा प्राणी है, जो हमारे देश में कोई भी अच्छा काम हो रहा हो, तो उसको अच्छा नहीं दिखाई देता, तो मेरे ख्याल से हमारे प्रिये राहूल गांधी जी को करेंटाइन में डाल देना चाहिए, जब तक लॉगडाउन पूरी तरीके से हमारा वाइरस पूरी तरीके से खतम नहीं हो जाता, राहूल गांधी जी, प्रेंखा गांधी जी, सोनिय गांधी जी ये एक अपने आप में इस देश के अंदर में वाइरस हैं, जब तक ये ठीक नहीं होंगे और ये इस तरीके से पैनिक का मोहल हमारे देश में फैलाते रहेंगे तो बहुत लोगों में चिंता बढ़ जाती है तो हमारा इनसे भी आगरे है कि इतना पैनिक ना फैलाएं और अगर ये कुछ मदद कर सकते हो जूटी मदद नहीं अगर इस सची मदद कर सकते हो तो आगे आए और नहीं कर सकते हो तो किरपे चुप रहे के बैठे अपना क्वारेंटाइन करें अगर हमारे परधान मंत्री जी ने हमारे वित मंत्री ने बीस लाग करोड़ का आर्थिक पैकेज के एलान किया गया वो भी सिर्फ एक चलावा एक दिखावा अगर हमारे परधान मंत्री जी ने हमारे वित मंत्री ने बीस लाग करोड़ के पैकेज की गोशना करी है हाँ वो क्योंकि इनके अगर कॉंग्रिस की सरकार होती तो बड़े बड़े बिजनस्मेन के जेबो में चला जाता तो इनको लगता कि शायद वो पैसा ठीक हातों में पहुँच रहा है क्योंकि ये पैसा देश के गरीब लोगों के राशन तक जा रहा है उनकी सारी विवस्ता पहुँचाने में काम कर रहा है इसलिए इनको ये महसूस नहीं होता है एसास नहीं होता और इनको गांधी परिवार को ये भी लगता है कि जब इनों ने जब ये ऐसे पैकेज लेके आते थे तो उसमें तो लाखो रुपे का घोटाला होता था लाखो करोड का घोटाला होता था तो अगर ये हमारी सरकार पैकेज लेके आ रही है तो इसमें भी बहुत बड़ा घोटाला हो सकता है क्योंकि राजीव गांदी जी एक रुपया भेशते थे तो नीचे 16 पैसे पहुंचते थे इनको आज तक वही सपने आते हैं मगर मैं इनको पताना चाहता हूँ कि आज हमारे परधान मंतरी जी अगर एक रुपया भेशते हैं तो नीचे एक रुपया ही पहुंचता है एक पैसे कभी भोटाला नहीं होता है कर दो नहीं होता है